हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि S S C M T S 2021 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन समाप्त हो गया है और दोस्तों मेरे पास कुछ डाटा आया है जिसमें दिखा रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कितना अटेंडेंस रहा है कैंडिडेट्स का। और इसमें मेरे को दो रीजन को मिला है। किसी टेलीग्राम चैनल में इसका लिंक, मतलब इसका पीडीएफ शेयर किया गया था, कोई आरटीआई लगाया था, मैं ये नहीं लगाया हूँ। तो दोस्तों इसमें हम लोग देखेंगे कि एक्चुअली में कितना कैंडिडेट्स अटेंड किए हैं उस रीजन से। दो रीजन का है मेरे पास और मैंने जो कटअप का एक्सपेक्टेशन किया था दोस्तों, मैंने 85% अटेंडेंस को लेकर किया था। और दोस्तों इसमें आप लोग जब देखेंगे तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कितना परसेंट इस बार अटेंडेंस रहने वाला है। तो दोस्तों ये देखिए, ये ईस्टर्न रीजन का है, आपका ईस्टर्न रीजन का अटेंडेंस का डाटा है। इसमें देख सकते हैं कि बोला गया है कि 870 कैंडिडेट्स को बुलाया गया था, जबकि इसमें 631 कैंडिडेट्स अटेंड किए हैं, मतलब प्रेजेंट थे। इसका मतलब अगर आप नि-, निकालेंगे इसको तो दोस्तों छः, छः सौ इकतीस और बटा आठ सौ सत्तर, यानी आपको दोस्तों इंटू में हंड्रेड कर दीजिएगा, सेवेंटी टू परसेंट के अप्रोक्स में आएगा आपका ये अटेंडेंस। तो दोस्तों आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि अभी हम लोगों का सेवेंटी टू परसेंट आ रहा है केवल ईस्टर्न रीजन का, ठीक है। जबकि मैंने एटी फाइव परसेंट अटेंडेंस लेको लेके मैंने ये गेस किया था कि कितना रह सकता है कट ऑफ। डीवी से एक से डेढ़ नंबर बढ़ेगा, डेढ़ से दो नंबर बढ़ेगा हर एक कैटेगरी का। दोस्तों मैंने पहले ही बता दिया और उस कट ऑफ एक्सपेक्टेशन को देखना चाहते हैं उस वीडियो को तो मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वो देख सकते हैं जाके वीडियो। तो दोस्तों ये तो रहा हमारा ई आर का, ईस्टर्न रीजन का। अगर हम लोग दोस्तों, दोस्तों दूसरा रीजन सी आर रीजन का देखें, मेरे पास दो रीजन का है और दो रीजन से ही आप लोग दोस्तों एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कितना अटेंडेंस रहने वाला है, क्योंकि मोर एंड लेस सभी रीजन में यही रहता है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम लोग जाएँ तो ये था, ये हमारा न्यूज़पेपर का एक आर्टिकल है जिसमें बताया गया है दोस्तों कि एम टी एस भर्ती अप्लीकेशन सत्यापन पूरा जल्द आएगा परिणाम। और इसमें बताया गया है, सॉरी दोस्तों थोड़ा एक मिनट, हाँ इसमें दोस्तों देख सकते हैं कि छब्बीस हज़ार, एक मिनट दोस्तों इसको थोड़ा हम एडिट पे लगा दें, हाँ तो दोस्तों देख सकते हैं इसमें सात हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट्स को सात हज़ार दो सौ छियालीस कैंडिडेट्स को बुलाया गया था इस रीजन से। और दोस्तों इसमें कितना अटेंड किए हैं, पाँच हज़ार दो सौ पचहत्तर। तो अगर इसको भी दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये भी, ये भी लगभग सेवेंटी टू परसेंट के अप्रॉक्स में आएगा। तो ये दोनों सेवेंटी टू परसेंट दोनों रीजन का हो रहा है। इसका मतलब दोस्तों हम लोगों का अटेंडेंस जो है सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट के बीच में रहने वाला है, ये आप लोग लेके चलिए। और दोस्तों आप लोगों को पता है कि यूनिक कैंडिडेट्स हमारा लगभग में सोलह से सत्रह हज़ार हैं, तो सोलह सत्रह, सोलह सत्रह हज़ार अगर हम लेके चले यूनिट, यूनिक कैंडिडेट्स, एक मिनट दोस्तों इसको हटा देते हैं।
सोलह हज़ार अगर लेके चलिए यूनिक कैंडिडेट्स तो दोस्तों आप लोग सेवेंटी परसेंट इसका अगर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग, ये दो जीरो से दो जीरो गया और सौ सत्ते एक सौ बारह, ग्यारह हज़ार दो सौ कैंडिडेट्स लगभग में आएंगे। ग्यारह हज़ार दो सौ कैंडिडेट्स में मतलब कि आप लोग ये पूरा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सात आठ हज़ार सीट है, ग्यारह हज़ार दो सौ मतलब लगभग तीन हज़ार ही एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स हो रहे हैं, जो कि कटअप के आसपास एक डेढ़ नंबर जो जिनका ज़्यादा होगा वो बाहर हो जाएंगे, लेकिन डेढ़ से दो नंबर के बीच में जिसका ज़्यादा होगा वो अंदर हो जाएंगे। ये बात कंफर्म है दोस्तों, मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि कटअप कितना जा सकता है, क्योंकि इस बार अटेंडेंस बहुत कम रहा है दोस्तों। कारण था मेन सीजीएल का मेंस, सीजीएल का मेंस के चलते बहुत सारा कैंडिडेट्स गए नहीं एग्जाम देने, क्योंकि उनका जो है एमटीएस का दूसरा जगह डीवी था और सीजीएल मेंस दूसरा जगह था, और दोनों मैच कर गया था डेट, जिसके चलते वो लोग नहीं जा पाए। और पहला दूसरा बारा कारण था कि दोस्तों वो लोग डीवी में जाना नहीं चाहते थे, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते थे सीजीएल मेंस को लेकर, क्योंकि इस बार वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी, रिस्क नहीं लेना चाहते थे। बहुत ऐसे कैंडिडेट्स थे दोस्तों जिनका 88, 89 इस तरह नंबर था, वो लेकर कंफ्यूज थे कि मेरा होगा कि नहीं। वैसे वो लोग सोच रहे थे कि छब्बीस हज़ार कैंडिडेट्स है, वैसे कैंडिडेट्स दोस्तों वो स्किप कर दिए हैं, या बहुत सारे कैंडिडेट्स जिनका पहले भी हो गया वो भी स्किप कर दिए हैं, और जिनका मैच कर गया था डेट सीजीएल मेंस है वो भी स्किप कर दिए हैं। दोस्तों एक और बात थी, रेलवे का डीवी भी इस बार थी, तो रेलवे का डीवी तो वन इज टू वन में बुलाया गया था, इसलिए उसको वो लोग प्रायोरिटी दे रहे थे। ये अभी छब्बीस हज़ार इसमें बुलाया गया था, इसलिए ये लोग सोच रहे थे कि इसमें होगा कि नहीं, बाद में देखा जाएगा, इसलिए रेलवे का डीवी पहले अटेंड कर लिए। तो दोस्तों ये बात सोचने वाली थी, इस बार बहुत ज़्यादा एमटीएस के डीवी में अटेंडेंस कम रहने के कारण यही सब है। ठीक है दोस्तों, ये सब ध्यान दीजिएगा, मैंने जो बोला है वही कटअप रहने वाला रहने वाला है। और कटअप को अगर आप लोग देखना चाहते हैं वीडियो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, thank you for watching, good bye. And अगर आप लोग को अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, इस चैनल से जुड़ दीजिए, जुड़ जाइएगा, आप लोगों को मोटिवेशन मिलते रहेगा इस चैनल से। थैंक यू दोस्तों।